दोस्तों, अगर आप iPhone यूज़ करते हो और आपके iPhone में Duplicate Photos जो है बहुत सारे हो चुके हैं, जिसकी वजह से storage स्पेस जो है यहाँ पे फुल होता जा रहा है, तो आपको ईजी स्टेप्स में डुप्लीकेट फ़ोटो अगर निकालने हो तो वो आप कैसे कर सकते हो, यही बताने वाला हूँ आज की वीडियो में। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बढ़ते हैं वीडियो की ओर। अब देखो, सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आपके iPhone में जो है Photos ऑप्शन जो है वो ओपन कर लेना है, Photos एप्लीकेशन ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद नीचे आप देख सकते हो library for you album search का ऑप्शन है, उसमें आपको एल्बम्स जो है सिलेक्ट कर लेना है और नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यूटिलिटीज़ के अंडर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें डुप्लीकेट्स का एक फोल्डर जो है आपको मिल जाएगा। अब जैसे ही आप डुप्लीकेट्स यहाँ पे सिलेक्ट करते हो तो मेरे फ़ोन में आप देख सकते हो यहाँ पे फिलहाल के लिए दो डुप्लीकेट्स है, यानी कि एक ही इमेज है बट वो सेम है। अब यहाँ पे आपके फ़ोन में you know थोड़ा सा अलग सिनारियो हो सकता है, आपके अगर मल्टीपल Duplicate Photos है तो वो यहाँ पे इस फोल्डर में आपको विजिबल हो जाएंगे। अब आपको डिलीट करने हो, डिलीट करने हो यानी कि एक ही फोटो रखना हो तो आप कैसे कर सकते हो। अब करना क्या है, आपको ऊपर सिलेक्ट के ऊपर टैप करना है और दोनों Photos जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जो डुप्लीकेट है आप सारे Photos भी सिलेक्ट कर सकते हो। सिलेक्ट ऑल का भी ऑप्शन जो है यहाँ पे ऊपर के साइड पे आपको मिल जाता है। जो जैसे ही आप सिलेक्ट ऑल के ऊपर टैप करोगे सारे Photos जो है यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो बॉटम में आपको मर्ज टू का ऑप्शन मिल रहा है, तो मैंने अभी दो फोटो सिलेक्ट किए हैं तो मर्ज का ऑप्शन है। तो जैसे ही मैं मर्ज टू के ऊपर क्लिक करता हूँ यहाँ पे एक और पॉपअप मैसेज आएगा, मर्ज टू एग्जैक्ट कॉपीज। अब ये जो कॉपीज है वो एग्जैक्ट होंगे। अब कुछ सिनारियो में कुछ कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि Photos जो है सेम दिखते हैं बट उसके एट्रीब्यूट जो है वो डिफरेंट हो सकते हैं। तो एक और ऑप्शन इसमें आपको आता है कि आपको मर्ज करना है या बेस्ट क्वालिटी रखना है, तो वो आप उसमें सिलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे मर्ज टू एग्जैक्ट कॉपीज है तो मैं इसके ऊपर टैप कर दूंगा और अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो Photos है वो जा चुके हैं। तो अगर मैं पीछे आता हूँ और रिसेंटली डिलीटेड में मैं अगर चले जाता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो रिसेंटली डिलीटेड में आके ये जो एक फ़ोटो है वो यहाँ पे डिलीट हो चुका है। बट ये सेम चीज़ अगर मुझे Photos एल्बम में चेक करनी है यानी कि रिसेंट फाइल्स में, तो मैं रिसेंट ऑप्शन में आऊँगा, यहाँ पे स्क्रॉल करूँगा जब तक वो फ़ोटो मुझे नहीं मिल जाता है, और यहाँ पे आप देख सकते हो वही सेम फ़ोटो मुझे जो है अभी विजिबल हो रही है। तो यही सिंपल तरीका है दोस्तों जिससे आप डुप्लीकेट फ़ोटो इजीली मर्ज कर सकते हो और रिसेंटली डिलीटेड फोल्डर में जाके जो डुप्लीकेट फाइल्स है वहाँ से डिलीट कर पाओगे। तो वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों, आपको हेल्पफुल लगा है, लाइक का बटन यहाँ पे है, सब्सक्राइब का बटन यहाँ पे, दोनों पे क्लिक कर दीजिएगा। कुछ आपके सवाल है कमेंट सेक्शन खुला है, वहाँ पे आप पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.